फ्रांस की कार बनाने वाली सिट्रोन ने इलेक्ट्रिक कार सिट्रोन EC तीन भारतीय मार्केट में उतार दी है। ऐसे में क्या यह भारत में पहले मौजूद टाटा महिंद्रा के इलेक्ट्रिक कारों के बीच लोगों के दिल में जगह बना पाएगी? हमने यही जानने के लिए नई सिट्रोन EC तीन को चेन्नई में इसे ड्राइव करके देखा है। तो चलिए जानते हैं कि इसे ड्राइव करने का हमारा अनुभव कैसा रहा। तो सबसे पहले बात इसके डिज़ाइन और फीचर्स की। कार को फ्रंट में सिट्रोन के बैज देखने को मिलता है, जो हेडलाइट सेटअप के जुड़े हुए हैं। ऊपरी हिस्सा डीआरएल्स से मिलता है। नीचे की तरफ front bumper black plastic clad section से जुड़ा है। बम्पर के ब्लैक प्लास्टिक क्लैड सेक्शन पर फ्रंट बम्पर पर नीचे फॉग लैंप मिलते हैं। पोलर व्हाइट कलर नई डुअल टोन थीम के साथ है। इलेक्ट्रिक हैच को तेरह एक्सटीरियर रंग, तीन पैक और सैंतालीस कस्टमाइजेशन के साथ पेश किया गया है। Dot polar white vibe pack surround door पर भी पाया जा सकता है, जिसके पास हम अपने अन्य बिट्स पाते हैं जो आपकी खोज में आपकी मदद करते हैं कि कौन सा सी तीन इलेक्ट्रिक है। इनमें से सबसे आसान दो दोनों सामने के डोर पर छोटा ही बैज है। डोर चार्जिंग पोर्ट जो दाईं ओर फ्रंट व्हील आर्च के ऊपर स्थित है। डॉट पच्चीस इंच इंफोटेनमेंट टचस्क्रीन है, जिसे एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के साथ वायरलेस कनेक्टिविटी मिलती है। डिस्प्ले को माई सिट्रोएन कनेक्ट ऐप के साथ भी कनेक्ट करते हैं, जो 35 कनेक्टेड कार फीचर पर चलता है और चलते फिरते बैटरी की चार्ज स्थिति के साथ EC तीन को महत्वपूर्ण रूप से। अन्य फीचर्स में जियोफेंसिंग, सिर्फ एक टैप में आपकी कार का पता लगाने की क्षमता और अगर कोई आपकी कार को अवैध रूप से एक्सेस करने की कोशिश करता है तो एसओएस अलर्ट भी मिलता है। इसमें अभी भी वही 315 लीटर Boot Space मिलता है और एफ पर फुल साइज स्पेयर को भी बरकरार रखा गया है। Citroen EC तीन इंजन। सिट्रोएन EC तीन में सबसे बड़ा बदलाव बोनट और हैचबैक के फर्श के नीचे है। एक एयर कूल्ड उनतीस डॉट दो K W H lithium ion battery pack लगी है, जो एम I D C testing के अनुसार एक बार चार्ज करने पर 320 किलोमीटर की रेंज प्रदान करती है। फास्ट चार्जिंग स्टैंडर्ड का सपोर्ट करती है। इसलिए जब डीसी फास्ट चार्जर में प्लग किया जाता है तो EC तीन अपने लिथियम आयन पैक को केवल सत्तावन मिनट में 10 से 80 परसेंट तक चार्ज कर देता है। इसे घर पर 15 सॉकेट के प्लग से चार्ज करने पर तीन तीन किलोवाट ऑन बोर्ड चार्जर से चार्ज करने में साढ़े दस घंटे लगते हैं। डॉट आईसी इंजन की तुलना में बैटरी पैक की वजह कार का वजन लगभग 280 किलोग्राम बढ़ जाता है। इसका कुल वजन 1316 किलोग्राम है। वहीं ग्राउंड क्लियरेंस भी 170 mm से 110 mm तक गिर गया है।
बैटरी पैक EC3 के फ्रंट एक्सल पर लगे सिंगल इलेक्ट्रिक मोटर को पावर प्रदान करता है। मोटर को छप्पन डॉट दो बी एच पी और एक सौ तैंतालीस एनएम का पीक टॉर्क दिया गया है। डॉट सिट्रोन EC3 बैटरी पर तीन वर्ष बटा एक सौ पच्चीस शून्य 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 किलोमीटर वारंटी और मोटर पर पाँच साल एक सौ शून्य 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 किलोमीटर की वारंटी है, जबकि बैटरी पैक पर सात साल एक सौ चालीस शून्य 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 किलोमीटर की वारंटी है। Dot Citroen EC3 driving impression. Citroen EC3 में जाते हैं तो आपको सिट्रोन सी तीन के मुकाबले सबसे पहले इसका इंजन पूरी तरह से बिना किसी वाइब्रेशन के साइलेंट महसूस होगा, जबकि EC3 C3 लाइनअप का सबसे कम पावर वाला इंजन हो सकता है। हालांकि यह 107 किलोमीटर पर आवर तक की टॉप स्पीड आसानी से पकड़ लेती है। इसमें दो मोड ऑफर किए जा रहे हैं, जिसमें इको और स्टैंडर्ड शामिल हैं। जैसा कि चेन्नई में हमें शानदार सड़क मिली जिसमें सीट्रोन ने सी तीन को चलाने में कोई समस्या नहीं हुई। डॉट हालांकि बैटरी पैक के अतिरिक्त भार और EC3 के गुरुत्वाकर्षण के निम्न केंद्र का मतलब है कि जब आप इसे कोनों से धकेलते हैं तो हैच लगा रहता है। EC3 को रोकने के लिए आगे की तरफ डिस्क और पीछे के ड्रम हैं जो EC3 के रिजनरेटिव ब्रेकिंग से मिलती हैं, जबकि रीजनरेटिव ब्रेकिंग EC3 को काफी धीमा कर देती है। फिर भी यह सिट्रोन को हैच में एक पेडल ड्राइविंग के लिए पर्याप्त नहीं था। डॉट ब्रेक पैडल थोड़ा सा बगबियर है क्योंकि यात्रा हमारे स्वाद के लिए थोड़ी लंबी है और शुरुआती काटने की कमी के लिए इस्तेमाल होने वाली एक ऐसी चीज़ है जिसकी आदत पड़ने में समय आठ।